Hey everyone, welcome to Coffee Bee. So आज मैं बात करने वाली हूँ हम इंडियंस और हमारी एक जो बुरी आदत है वैलिडेशन की, उसके बारे में। सो, मैं कुछ ऐसे वीडियोस देखती हूँ और मेरा दिल इतना दुखता है ना कि हमारे ही देश के इतने मेहनती क्रिएटर है जो कि पूरा दिन जो है चीज़ें दिखाते हैं, घूमते हैं, अपना खर्चा करते हैं, महंगे महंगे इक्विपमेंट खरीदते हैं, वो भी ईएमआई पर, तो उनको कोई नहीं देखने जाता। लेकिन जो फॉरेनर्स है वो खाली ऐसे वीडियोस बनाते हैं कि first time reacting to Indian food, और जैसे ही वीडियोस अपलोड करते हैं ना, कुछ टाइम बाद उस पर मिलियंस ऑफ व्यूज़ होते हैं और कमेंट में क्या होता है, वैलिडेशन ले रहे होते हैं, thank you so much India का जो है खाना टेस्ट करने के लिए, we are proud to be part of Indian. कौन कौन मेरी तरह इंडियन होने पे प्राउड करता है लाइक करे, कौन कौन इंडिया से है लाइक करे। मतलब उस ये जो इस तरीके के कमेंट है ना, उसमें भी हज़ारों लाइक्स रहती है, क्योंकि वो सब वहाँ पे वैलिडेशन लेने जाते हैं। भाई अगर वो रिएक्ट ना करते तो भी क्या हमारा चला जाता। और एट the same time अगर कोई हमारा इंडियन जो है यूट्यूबर ऐसा करेगा तो उसको हरेस करेंगे जाकर, अरे अच्छा नहीं लग रहा है, नौटंकी कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, भाई क्यों? तो ये सब बहुत बढ़ता जा रहा है। इन गोरों को अच्छे से पता है कि हमारी इंडियन पॉपुलेशन जो है वो डेढ़ सौ करोड़ है, सबसे ज़्यादा इंटरनेट यूज़र हमारे ही यहाँ पे है, तो उनको कैसे अट्रैक्ट किया जाए। पता तो है ही कि हम इंडियंस जो है अपने कल्चर को लेकर थोड़ा इमोशनल है, थोड़ा टची है, है ना। अगर गोरे वैलिडेशन दे दे भाई तो क्या ही कहने। उसमें जो रिएक्शनिस्ट होते हैं ना, उसमें एक लड़का होता है, लड़की। अब जो लड़की होती है मेन होती है, हमारे जो इंडियन मैन होते हैं उनको तो गोरी मैम यानी कि वाइट स्किन मैम जो रहती है उन पे कुछ ज़्यादा ही अट्रैक्शन होता है, इसीलिए तो जैसे ही फॉरेनर्स आते हैं तो सेल्फी क्लिक करवाने जाते हैं ना। क्या ऐसा खास होता है फॉरेनर्स में, मुझे समझ नहीं आता। जस्ट because वो फेयर है इसलिए वो यूनिक हो गए। आपको क्या लगता है कि उसमें जो खास बात है वो आप में नहीं है? मतलब वो स्पेशल कैसे है मुझे समझ नहीं आता। जस्ट because कि वो गोरे हैं और हम ब्राउन हैं तो वो सुपीरियर हो गए और हम हीन हो गए। उनके साथ सेल्फी खिंचवाएंगे, फिर सबको दिखाएंगे, दोस्तों यार को देखो मैं इससे मिला था। अरे उसमें क्या यूनिक है, उसने कौन सा ऐसा तीर मारा है, वो क्या उसने अपने देश के लिए इतना खास किया है और क्या उसके आने से हमें फ़ायदा हो गया। हाँ, टूरिज़्म का जो है फ़ायदा हुआ होता है वो बात अलग है, बट ये जो टूरिस्ट भी आते हैं ज़्यादातर, उसमें से आधे जो टूरिस्ट होते हैं ना वो जाएंगे कहाँ पे, मुंबई आएंगे, धारावी जाएंगे। India is very poor, India is very dirty, Indians are very rude, Indians are very very dirty, no hygiene in India, Indian are drinking cow urine, Indians are very very bad. I don't like Indians because Indians are dirty. Oh man, they are eating with hands. So unhygienic Indian. And their curries are so oily. It gives me heart attack if I'm staying in India more days.
What is this man curry pakora. और ये जानबूझकर ऐसे प्रोनाउंस करते हैं हमारे जो खाने होते हैं ना, जो इंडियन फूड्स को ट्राई करते हैं, जानबूझकर ऐसे बेसिक प्रोनाउंसिएशन भी उससे नहीं हो पाते हैं। अच्छा हमारे नाम बहुत डिफ़िकल्ट है तो भाई तुम्हारा रियो जी दानीरो पता नहीं कितना बड़ा बड़ा नाम है, उसका क्या है ना? जानबूझकर ऐसे नाम प्रोनाउंस करेंगे curry pakora bhindi masala, this is very spicy man but delicious. अब डिलीशियस बोलना पड़ेगा स्पाइसी बोलकर, क्यों? क्योंकि यहीं से तो इंडियंस आएँगे वैलिडेशन लेने, please give me validation, I am an Indian, है ना? तो भाई इन लोगों का ना, इन लोगों को अच्छे से समझ में आ गया कि इंडियंस को कैसे अट्रैक्ट करना है, तो ये उनकी टेक टैक्टिक्स है भाई। तो ऐसे लोगों से बचो, वैलिडेशन लाने मत जाओ, उससे अच्छा हमारे किसी इंडियन क्रिएटर के ही वीडियो को सपोर्ट करो, उसको भाई अप्रिशिएट करो, उसको हैरेस करने की बजाय कि भाई जा तुझसे क्या ही हो पाएगा, बोरिंग ये वो वो कुछ नहीं आता। अब तो लैंग्वेज शेमिंग भी शुरू हो गई है। अगर किसी को इंग्लिश बोलना नहीं आता किसी भी क्रिएटर को तो, तो उसको गवार की कैटेगरी में डाल दिया जाता है कि वो तो गवार है, उससे तो इंग्लिश भी नहीं बोली जाती। क्यों भाई? मतलब आप इंग्लिश को शो ऑफ के तरह देखते हो कि इंग्लिश को एज अ स्किल की तरह देखते हो कि ठीक है इंग्लिश से आप कनेक्ट कर पाओगे हर किसी के, हर किसी से आपकी बातचीत आसान हो जाएगी। देखो मैं तो एक स्किल की तरह देखती हूँ, ऐसा नहीं है कि भाई अगर मुझे इंग्लिश आ गई तो मैं बहुत सुपीरियर हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। इंग्लिश जिसको आती है वो भी घर पे बैठे और जो हिंदी स्पीकर है सौरभ जोशी देखो, उसको इंग्लिश नहीं आती है बोलनी, करोड़ों रुपए कमा रहा है। चलो ये तो कमाने की बात हो गई, अब बात करते हैं टैलेंट की। तो अगर कोई इंसान टैलेंटेड है और उसको इंग्लिश नहीं आती है तो क्या उसके टैलेंट को आप इग्नोर कर दोगे? नैन्सी त्यागी आपको याद ही होगी, नैन्सी त्यागी जो कि हाल फिलहाल में कांस फिल्म फेस्टिवल में गई थी, वो उनको भी नहीं आती इंग्लिश, वो भी नहीं बोल पाती इंग्लिश, तो क्या उसका जो हुनर है आप उसको कम आंक दोगे कि आप उसको बोल दोगे गवार है, उसके हुनर को नज़रअंदाज कर दोगे क्योंकि उसको इंग्लिश नहीं आती? तो हमारे ही जो है देश के बहुत सारे लोग इसी बात के को लेकर शेम करते हैं कि हाँ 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 गवार है, उसको इंग्लिश नहीं आती, उसको तो बोलना नहीं आता इंग्लिश में। तो ये भी बंद हो जाना चाहिए, क्योंकि इंग्लिश ना आने से उसके हुनर की जो मात्रा है उसमें कोई कमी नहीं हो जाती, ठीक है। उसका हुनर बिना इंग्लिश के भी ऐसा ही है, उसका हुनर अगर वो इंग्लिश में बात करेगी तो भी उतना ही है, ठीक है। इंसान अपने हुनर से, अपनी स्किल से पहचाना जाता है, ना कि अपनी लैंग्वेज से। तो ये बात हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए, जो भी किसी को भी इस बात के लिए ताने कसते हैं कि गवार है, इंग्लिश नहीं आती। चलो बात मैं ये फॉरेनर्स के बारे में कर रही थी कि भाई ये जानबूझकर जो है बेसिक वर्ड्स ऐसे प्रोनाउंस करते हैं, जैसे कि जिससे ज़्यादातर लोग आएगा हो हो कितना आपका एक्सेंट क्यूट था, जब आपने पलक पनीर बोला तब तो हो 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 पिघल गए हम लोग। कौन कौन मेरी बात से सहमत करता है, लाइक करे।
कौन कौन हमारे देश से प्यार करता है, लाइक ऐसे कमेंट्स की भरमार होती है ऐसे वीडियोस के नीचे, you know. और यही तो इनका मेन मकसद होता है, अट्रैक्ट करना, और हो भी गए। और अब तो इनकी मार्केट बहुत बड़ी होती जा रही है। अब ये वेब सीरीज़ पे भी रिएक्ट करते हैं, अब ये जो है इंडियन सॉन्ग्स पे भी रिएक्ट करते हैं, फूड पे भी रिएक्ट करते हैं और न्यूज़ पे भी रिएक्ट कर देते हैं। एकदम कंट्रोवर्शियल न्यूज़ होती है ना, उसमें yes Modi ji is right here, और जिस उनका उनका भाई वो टारगेटेड ऑडियंस रहते हैं कि उसको टारगेट किसको करना है। कोई जो है भाई <laughs> ऑपोजिशन वाले को फेवर कर देते कि yes he is right, he is right, है ना, ही इज़ सो क्यूट। तो ऐसा करके अब उनकी जो सपोर्टिंग ऑडियंस है वहाँ पे आ जाती है कि भाई भाई हाँ आप सही बोल रहे हो, ऐसा ही है, पता नहीं है ऐसे है, राइट विंग वाले गलत, लेफ्ट विंग वाले गलत। तो आपस में ही वो फिर कमेंट में ये सब झगड़ाबाजी करते हैं, लेकिन उनका तो फ़ायदा हो गया, वो जो चाहते थे वो हो गए। तो ऐसा होता है। इनके टाइटल में एक बात कॉमन होगी, फर्स्ट टाइम, है ना, trying Indian curry first time, Indian food first time, और कान में से धुआं निकलता होगा। तो भाई ऑडियंस के मन में, इंडियन ऑडियंस के मन में ये उत्सुकता बढ़ती है कि कैसा होगा, इसने गोरे ने कैसे रिएक्ट कर, ला तो जरा देखो तो, ला तो जरा देखो तो। और गोरे का तो भाई मकसद ही होता है कि वो तारीफ ही करेगा ताकि वापस से वो जो है ऑडियंस आ जाए वहाँ पे। इनको अच्छे से पता है कि इंडियन व्यूअरशिप को अट्रैक्ट कैसे करना है। अब बात यहाँ तक नहीं रुकती, अब तो गोरी बहुएं भी आ गई है, हिंदी बोलते हैं, नमस्ते सासू जी, साड़ी पहन लेगी, बिंदी लगा लेगी, रोज मंदिर जाएगी। अरे हमारी ऑडियंस वहीं पे पिघल गई। अरे वाह वाह वाह, देखो गोरी बहू कितनी संस्कारी है, वाह वाह भाभी जी वाह, आप तो बिल्कुल ऐसी लग रही है जैसे हमारे इंडिया से ही हो भाभी जी। उन्हीं के पीछे फिर लग जाती है ऑडियंस उन्हीं के फेवर में कि देखो गोरी गोरी को बना डाला ना हिंदुस्तानी। भाई वो बेवकूफ़ बनाने के लिए बनी है, उसको कोई बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो दिल से हमारे कल्चर को अडॉप्ट करते हैं। बाकी ये सोशल मीडिया क्लाउड के लिए जितने ये गोरी बहुएं आई है, या तो हमारे भी बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं कि फॉरेन में जाके वही गोरे से शादी कर लिया, फिर वही उसके साथ कि देखो मैं इसके साथ ये कर रही हूँ, मैं इसको ये सब करवा रही हूँ, इंडियन रीति रिवाज के साथ करवा रही हूँ, तो क्लाउड चेजिंग के लिए ये सब करते हैं वो भी। बट कॉमन लिंक इन सब में ये है गोरा गोरी, है ना, लड़की ने शादी की है गोरे के साथ, लड़के ने शादी की है गोरी के साथ। तो यही तो देखना इंडियन ऑडियंस को कि कैसे हमारे कल्चर को अडॉप्ट कर लिया, कितनी संस्कारी है, वाह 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 वाह, आपका तो देश के लिए प्रेम देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए, ऐसे भी कमेंट्स रहते हैं। भाई मत करो, मत करो, हमारे किसी देश के क्रिएटर को सपोर्ट करो, उसका मजाक मत उड़ाओ, उसको आगे बढ़ाओ, है ना, या तो खुद आगे बढ़ जाओ कुछ क्रिएट करके, लेकिन मत करो। गोरों से वैलिडेशन की हमें कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं। भाई क्या कमी है हमें हमारे देश में? हमारा देश अगर गंदा है तो हमारा है, हमारे देश साफ है तो हमारा है, हमारे देश के जैसे भी लोग हैं हमारे लोग हैं, तो हमें किसी से वैलिडेशन चाहिए ही क्यों? पहला सवाल ये है। ये लोग यहाँ आते हैं, घूमते हैं, हमारे देश के ज़्यादातर लोग, हाँ है टेन परसेंट होते हैं ऐसे भी, लेकिन हमारे देश में अतिथि देवो भव बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट करते हैं लोग।
लेकिन ये लोग जाएँगे तो कहाँ जाएँगे? मुंबई आएँगे, धारावी जाएँगे, वहाँ की गरीबी दिखाएँगे, अरे देखो इंडिया कितना गंदा है, यहाँ पे तो सिर्फ गरीब रहते हैं। या तो दिल्ली के किसी ऐसे एरिया में जाएँगे जहाँ पे सस्ते रूम मिलते हैं और जहाँ पे ये सब चीज़ें होती है कॉमन, ठीक है। और फिर अपने देश जाकर रोना रोते हैं कि हमारे साथ तो इंडिया में ये हुआ, हमें तो हैरेस किया गया, हमें ये किया गया। तो भाई तुम एक अच्छी जगह पे ठहरो ना। और धारावी के अलावा बहुत सारी जगह है इंडिया में देखने के लिए, तुम वो देखो ना, तुम्हें धारावी ही क्यों जाना है? इसलिए क्योंकि तुम्हें इंडिया की गरीब छवि दिखानी है पूरी दुनिया को कि देखो कितने गरीब हैं, जानबूझकर। अब धारावी तो टूरिस्ट प्लेस बन गया है मुंबई का, कोई चाहे गेटवे ऑफ इंडिया जाए ना जाए, धारावी ज़रूर जाएंगे, क्योंकि दिखाना है ना, एकदम कूल बनना है कि देखो हम कितने सुपीरियर हैं, यहाँ पे तो गरीब भरे पड़े हैं। तो ये इनका पूरा इंटेंशन होता है। और moral of the story, moral of the video ये है कि हमें किसी की थोड़ी सी भी वैलिडेशन की ज़रूरत नहीं है। हम जैसे भी हैं हम खुश हैं हमारे देश में, राइट। हाँ, लेकिन एक जागरूक नागरिक होने के नाते हमें अपने देश में ना गंदगी फैलानी है, वक्त पे टैक्स पे कर देना है, वक्त पे जो है अपने ये पब्लिक जो प्लेसेस होते हैं उसको नुकसान नहीं पहुंचाना, इधर उधर थूकना नहीं, कुछ पब्लिक प्लेसेस पे लिखना नहीं उल्टा सीधा, ये सब हमें ध्यान रखना है। बट इसलिए नहीं कि किसी से हमें वैलिडेशन चाहिए। I hope कि आपको ये वीडियो का पूरा मतलब समझ आ गया होगा। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट पॉडकास्ट में, अपना ध्यान रखिएगा, बाय बाय।